अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो हम क्लास सिक्स तक अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी चैप्टर कंटिन्यू करने जा रहे हैं। उसमें हमने कल पढ़ा था लद्दाख के बारे में। अब लद्दाख के बारे में हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना। अब हम देखेंगे वहाँ का फूड क्या है, ठीक है ना। People eat meat and milk product, ठीक। लोग क्या खाते हैं वहाँ के लोग? मीट और आ, क्या है, each family owns some goats, cows and does yak cows, ठीक है ना। वो उन्हीं का दूध खाते हैं, वही अपनी वो बकरियाँ ज़बा करते हैं, वही खाते हैं, ठीक है ना। उनका वही मिल्क प्रोडक्ट्स होते हैं, उसी से मिल्क प्रोडक्ट्स बनते हैं। वहाँ के, वहाँ को वो जो दूध है याक काउज होते हैं, डोज हम बोलते हैं याक काउज को, ठीक है ना। Ladakh do attract its share of traders who travel from the passes. तो इन पासेस से होते हुए गुजरते हुए चाइना से आ, आ गए हैं ट्रेडर्स, ठीक है ना। कहीं मिडिल ईस्ट से आ गए हैं और माउंटेन्स के बीच में जो रास्ते होते हैं, जैसे दो पहाड़ के बीच में जो रास्ता हो, होगा वो पासेस कहलाएगा, ठीक। तो इन पासेस से निकलते निकलते हुए आते हैं ट्रेडर्स, ठीक। और वो ट्रेडर्स क्या करते हैं, यहाँ से वूल खरीदते हैं, यहाँ से चीज़ें खरीदते हैं और क्या करते हैं और कहीं और जाके बेच देते हैं। इस तरह से इकोनॉमी जो है लद्दाख की वो इस पर डिपेंडेंट रहती है। जो ट्रेडर्स आते हैं उनके प्रोडक्ट्स खरीद के ले जाते हैं, ठीक है ना, ठीक। तो क्या होता है, Buddhist Buddhism reach Tibet via Ladakh. Buddhism क्या है, अब जो लद्दाख है चाइना का एक पार्ट है ये, ठीक है ना। लद्दाख चाइना का एक पार्ट है जो क्या है, तिब्बत जिस तिब्बत बुद्धिज्म तिब्बत कैसे पहुंचा, ठीक है ना। अब हमने ये सोचना है कि बुद्धिज्म तिब्बत कैसे पहुंचा। तिब्बत तो ये लद्दाख से होते हुए पहुंचा है, ठीक है ना। और लद्दाख में बुद्धिज्म रिलीजन के लोग पाए जाते हैं। उन्हीं लोगों ने क्या किया, उन्हीं लोगों ने तिब्बत तक बुद्धिस्ट को पहुंचाया। क्या किया, तिब्बत तक बुद्धिस्ट को पहुंचाया, ठीक। तो it is also known as Little Tibet, ठीक है ना। It is also known as Little Tibet. तो लद्दाख को लिटिल तिब्बत भी कहा जाता है, ठीक। तिब्बत और लद्दाख का कल्चर सेम है, उनका रहना रहन सहन, उनका उठना बैठना, वो सब कुछ सेम है, एक जैसा है, ठीक है ना। सिग्निफिकेंट मासेस, ठीक, significant Muslim population also live here, ठीक है ना। तो लद्दाख में मुस्लिम पॉपुलेशन भी रहती है, ठीक है ना। वहाँ पे मतलब दो तरह के रिलीजन्स रहते हैं, ठीक है ना, लेकिन वो क्या रहते हैं, मिलजुल के रहते हैं, ठीक है ना। वहाँ की मुस्लिम पॉपुलेशन भी वो मतलब उनके साथ रहती है। लद्दाख का बहुत ही अच्छा, Ladakh has a Ladakh has a very rich oral tradition of songs and poems ठीक? ठीक है ना? तो लद्दाख का बहुत अच्छा ट्रेडिशन ओरल ट्रेडिशन है। लद्दाख में सॉन्ग्स एंड पोम्स का भी एक अच्छा ट्रेडिशन है। केसर सागा, ठीक है ना? क्या है? Local version of the Tibetan national epic the Kesar Saga are performed and sung by both Muslims and Buddhists ठीक है ना? केसर सागा, ये क्या है? केसर सागा ये एक नेशनल एपिक है जो लद्दाख में गाया जाता है। लद्दाख का क्या है? लद्दाख जिसमें वो अलग अलग तरह से गाते हैं गाते हैं, बजाते हैं और लोगों को बताते हैं एरिया के बारे में। उसमें वो क्या बता, क्या बताते हैं लोगों को एरिया के बारे में और रिचुअल्स के बारे में, है ना? और ये दोनों क्या है, मुस्लिम्स एंड बुद्धिस्ट एक साथ गाते हैं, ठीक है? चलो ये हो गया हमारा लद्दाख का, ठीक है ना? अब हम नेक्स्ट टॉपिक में क्या पढ़ेंगे? केरला के बारे में, ठीक है? Thank you.